हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ Syed Shamshad Hussain. DELED entrance exam 2024-26 session के लिए जो एग्ज़ाम होने वाला है, इसको लेकर बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है। तीन अपडेट निकल के आई है। पहला, जिन लोगों का admit card डाउनलोड नहीं हो रहा है, इनवैलिड लिख के आ रहा है, उनके लिए। दूसरा, जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है उनका कब से होगा। तीसरा, जिनके पास यूज़र आईडी नहीं है, forget का ऑप्शन कब आएगा। तो ये सब अपडेट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को देख लीजिए, आपका बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। पहला अपडेट यहाँ पर आपको निकल के जो आ रहा है कि बहुत सारे लोगों का यहाँ पर इनवैलिड लिख के आ रहा है, उनका जो admit card है वो डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। वो चिंतित हैं कि आखिर भैया हमारा admit card डाउनलोड कैसे होगा। तो आपको बता दें, डीएलएड की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक सूचना मेंशन करा गया है, इसके लिए लगातार हमने आवाज़ उठाया है, ठीक है, हमने लोकल पेपर में भी डलवाया था। तो यहाँ पर बताया गया है कि admit card अब 1 अप्रैल 2024 से 9 अप्रैल 2024 तक की परीक्षा तिथि के लिए लाइव है। यानी जिन लोगों का एग्ज़ाम, ठीक है, ठीक से समझिएगा, जिन लोगों का एग्ज़ाम 1 अप्रैल से 9 अप्रैल 2024 तक रखा गया है, ठीक है, ऐसे लोगों का जो admit card है वो डाउनलोड हो जाएगा। ये पता कैसे चलेगा? आपको जाना है admit card डाउनलोड सेक्शन में, और कैसे डाउनलोड करना है हमने बता ही दिया है आपको, और वहां पर अपना जो एप्लीकेशन आईडी है और डेट ऑफ बर्थ डाल करके डाउनलोड करेंगे। अगर आपका 1 अप्रैल से 9 अप्रैल के बीच में एग्ज़ाम है तो 110% यहाँ पर है, आप कोई भी कंफ्यूजन में मत रहिए कि आपका मोबाइल में मैसेज और व्हाट्सअप, अगर व्हाट्सअप नहीं है तो मैसेज आ गया होगा, मैसेज नहीं है तो व्हाट्सअप आ गया होगा, उसमें आपका एप्लीकेशन आईडी होगा, आप जाकर वहाँ डाउनलोड करके एग्जाम में बैठ सकते हैं, अपना सेंटर चूज जो आपका मिला है वो आप देख सकते हैं। दूसरा जो अपडेट निकल के आ रहा है कि जिन भी लोगों का डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि उनका 9 अप्रैल 2024 के बाद परीक्षा है, तो बाद की जो तारीखें की जो परीक्षा है उसके लिए admit card जो है वो 5 अप्रैल 2024 को जारी किया जाएगा। तो फाइनल ये बात है कि जिन भी लोगों का अगर अभी डाउनलोड नहीं हो रहा है, इनवैलिड आ रहा है, तो वो 5 तारीख के बाद से अपना डाउनलोड करेंगे, ठीक है, और 5 तारीख से पहले उनका मोबाइल में मैसेज भी आ जाएगा, और 5 तारीख के बाद अपना डाउनलोड करके वो नेक्स्ट जो फिर अगला सेशन का जो एग्ज़ाम होगा उसमें आप दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिर अगला अपडेट जो निकल के आ रहा है कि 30 मार्च, जो 30 मार्च को एग्जाम होना था और जो 31 मार्च को एग्जाम होना था डीएलएड का, वो स्थगित कर दिया गया है। स्थगित का कारण नहीं बताया गया है, किन्हीं कारणों से स्थगित कर दिया गया है, और बोर्ड इन दो स्थगित तिथियों के लिए अगला शेड्यूल अपडेट करेगा। यानी जो जिनका परीक्षा 31 को था और जिनका परीक्षा 30 को था, उनका अब क्या होगा कि कृपया अपना संशोधित प्रवेश पत्र, यानी उनका फिर से जो admit card है वो डाउनलोड होगा, और वो जो डाउनलोड होगा वो 5 अप्रैल 2024 से डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। क्लियर है? तो 5 अप्रैल 2024 से जब जिनका कैंसिल हुआ है उनका चालू हो जाएगा, तो हो सकता है आपका सेंटर भी चेंज हो और जो आपका तिथि है उसमें भी बदलाव हो जाएगा उसमें, ठीक है। तो जितने भी डाउट्स थे हमने क्लियर्स कर दिए। अब यहाँ पर बहुत लोगों के पास आवेदन दिया है, उनके पास एप्लीकेशन आईडी है ही नहीं, तो घबराइए बिल्कुल भी नहीं। आपका फॉरगेट करने का ऑप्शन आए ना आए, आपके मोबाइल पे या आपके व्हाट्सएप पे मैसेज हंड्रेड टेन परसेंट आएगा। एग्जाम कहीं नहीं जाने वाला है, कभी नहीं छूटने वाला है, ठीक है। एक चीज़ श्योर आपको कर दूं यहाँ पर कि जो तिथि है admit card डाउनलोड करने का वो तेईस तीन दो हज़ार चौबीस से अट्ठाईस अप्रैल 2024 तक है, ठीक है। लेकिन आपको एक बार अभी ट्राई कर लेना है, अगर इनवैलिड आता है तो एक बार पाँच तारीख को फिर ट्राई कर लेना है। इनवैलिड आता है तो इसका मतलब साफ है कि आपका एक से नौ के बीच में एग्जाम नहीं है। पाँच तारीख को डाउनलोड करिए, आपका अगला जो सेंटर है, जो अगला मतलब तिथि है, उसमें आपका एग्जाम होगा, ठीक है। कंफर्म, डाउट क्लियर है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करिएगा। डीएलएड के संबंधित किसी भी तरह का सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। एग्जाम देने से पहले आपको क्या क्या लेके जाना है आपको admit card पे मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि आधार कार्ड की छाया प्रति, ओरिजिनल आधार कार्ड, एक जो फोटो आवेदन करते समय आपने दिया था, और बॉल पेन लेके जाना है। पेन की आवश्यकता पड़े ना पड़े लेकिन लेके जाना है, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। Take care.